बाबा विश्वनाथ धाम से सीधा सीधा मां गंगा तक पहुंचने के लिए रास्ता बना हुआ है और ललिता घाट के पास ये रास्ता निकलेगा और इस पर काम चल रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से भव्य गेट बनाया गया है और इस गेट की अगर हम बात करें तो इसको गंगा द्वार कहते हैं और यहीं पूरा का पूरा निर्माण चल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से काम किया जा रहा है और आसपास का जो इलाका है उसको अलग तरीके से डेवलप किया जा रहा है। ये जो पहले के मंदिर हैं उनको भी यहाँ पर बनाया जा रहा है और इस मंदिर की अगर हम बात करें तो ये श्री चंद्रगुप्त महादेव मंदिर है। तो ये एक मंदिर को रिनोवेट किया जा रहा है, श्री चंद्रगुप्त महादेव टेम्पल है। साथ ही साथ यहाँ की अगर हम बात करेंगे तो एक और मूर्ति आपको सामने दिख रही है और इस मूर्ति की अगर हम बात करते हैं तो ये अपने आप में खास है। ये अपने आप में खास इसलिए है क्योंकि ये मूर्ति कहीं ना कहीं दिखाती है कि इस जगह की अगर हम बात करें तो ये निश्चित तौर पर अहिल्याबाई होलकर की ये मूर्ति लगाई गई और ये होलकर डायनेस्टी की जो है ये महत्वपूर्ण महारानी थी। और ख़ास बात यह है कि इस मंदिर को जो पूरी तरीके से इस समय जो स्वरूप है इसको जो बनाया गया है वो अहिल्याबाई होलकर ने तैयार किया था। और इस मंदिर की एक और खासियत है, महाराजा रणजीत सिंह की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो स्वर्ण जड़ित आपको शिखर दिखता है वो महाराजा रणजीत सिंह के दिए हुए सोने से है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ के लिए को महत्वपूर्ण बनाती हैं और यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इस पूरे कॉरिडोर को डेवलप किया जा रहा है और अलग-अलग तरीके के यहाँ पर पेड़ लगाए गए हैं। और इन वृक्षों की अगर हम बात करते हैं तो ये वृक्ष अपने आप में महत्वपूर्ण है। आने वाले दिनों में जब ये बड़े हो जाएंगे तो आप यहाँ इनको देख सकेंगे। साथ ही साथ यहाँ पर भारत माता की भी एक मूर्ति लगी हुई है, यानी भारत को दिखाया गया है। और कहीं ना कहीं इसकी अगर हम बात करें तो मानधातेश्वर महादेव मंदिर भी यहाँ पर मुख्य द्वार पर है। और इस मंदिर की अगर हम बात करें तो गंगा तट से Shri Kashi Vishwanath Dham में आने पर यह मुख्य मंदिर मुख्य मार्ग पर स्थित है। और ये चतुष्कोणीय इसकी परिधि है, पंच शिखर है और ये ख्याति प्राप्त मंदिर है मानधातेश्वर महादेव मंदिर। तो इस मंदिर को आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस तरीके का तमाम ऐसा काम है जिसको जब आप यहाँ आएंगे तो देखेंगे कि किस तरीके से इसको डेवलप किया जा रहा है। दूसरी सबसे बड़ी बात अगर हम यहाँ की कहें तो सबसे बड़ी खासियत यही है कि सीधा सीधा आप ललिता घाट से यहाँ तक पहुँचेंगे और मंदिर के दर्शन के लिए सीधे सीधे कॉरिडोर से होकर जाएंगे। तो ये काम यहाँ पर रात दिन किया जा रहा है और ज़बरदस्त तरीके का काम है। जो भी व्यक्ति यहाँ पर पहुँचता है वो निश्चित तौर पर कहता है कि वाह क्या काम हुआ है। सबसे बड़ी बात यह है कि इस काम को प्रायोरिटी दी गई है, क्योंकि जब वाराणसी की बात करते हैं तो यहाँ से जो सांसद खुद पीएम मोदी हैं और पीएम मोदी के होने का सीधा सा मतलब है कि वाराणसी को पूरी तरीके से तवज्जो दी जा रही है और ये तवज्जो इस तरीके की है कि यहाँ रात दिन काम चल रहा है। ये काम जो है दिन में भी चलता है, रात में भी चलता है। यहाँ देख सकते हैं कि किस ज़बरदस्त तरीके से ये काम किया जा रहा है और तमाम लोग यहाँ लगे हुए हैं। और यहाँ एक और चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, एक और मूर्ति है, ये शंकराचार्य की मूर्ति है, आदि गुरु शंकराचार्य की। अगर हम बात करें आदि गुरु शंकराचार्य की तो निश्चित तौर पर हिंदू धर्म को पुनर्स्थापित करने का काम इन्होंने किया था। यहाँ पर जो मुख्य गेट है, अगर हम उसकी बात करें तो मुख्य गेट को आप देख सकते हैं, साथ ही साथ आसपास के मंदिरों को आप देख सकते हैं। तो ये काम ज़बरदस्त तरीके से किया जा रहा है। आने वाले दिनों में जब ये कॉरिडोर पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा, तब निश्चित तौर पर बाबा विश्वनाथ धाम कॉरिडोर में लाखों की तादाद में श्रद्धालु पहुंचेंगे। कैमरामैन डीके शर्मा के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, वाराणसी।